हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। और एक बार फिर से आपके अपने चैनल blog with shashikala pandey में स्वागत है। और जैसा कि इस समय देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर बहुत ही तेज़ी से वायरल होने वाला वीडियो और बातचीत जिस पे चल रहा है वो है आरती लव करके, आरती छोटू लव ऐसे चैनल है। तो आज उसी के बारे में, उसी आरती के बारे में हम बात करने वाले हैं। जब आरती ने अब शादी कर ही ली है तो फिर इतना हंगामा करने से क्या फ़ायदा? आखिर वो पूरे जीवन वैसे तो रहने वाली थी नहीं, और छोटी, छोटू की मौत हो ही गई है, सभी लोग जानते हैं, तो फिर उस पर इतना बखेड़ा क्या खड़ा करना है? अब जो हो गया वो हो गया, अगर वो आगे बढ़ रही है तो बढ़ने दीजिए। आए दिन देखते हैं मीडिया वाले आरती के घर पर पहुंच जाते हैं और तमाम तरह के उल जलूल सवाल करते हैं। वो गुस्साती भी है, कभी मारने भी लगती है। तो मतलब इस तरह से परेशान करने से अब कोई फ़ायदा नहीं है। आरती ने पहले भले ही गलती की थी, लेकिन अब जो हुआ वो हो गया। शादी तो किसी न किसी से करती ही, ऐसा तो है नहीं कि अब पूरा जीवन वो छोटू की याद में बिता देती। किसी क्षण कहना आसान है, लेकिन पूरे जीवन करना कठिन है। भले ही छोटू के प्यार में उसने पहले कह दिया होगा, आवेश में आकर कहा भी था कि वो शादी नहीं करेगी या जीवन ऐसे ही रहेगी छोटू की याद में, लेकिन यह जीवन कितना लंबा है ये कोई नहीं जानता, और इस तरह से अकेले जीवन काटना भी बड़ा मुश्किल काम है। तो उसने अब बाद में सोच समझ करके परिवार वालों की सहमति से, आ, मतलब ससुराल वालों की ही सहमति रही होगी, क्योंकि मायके वाले तो किसी चीज़ में उसके बोलने जाएंगे नहीं अभी फ़िलहाल में। तो वो वहीं पे रहती ही थी छोटू के घर पर ही। उसने छोटू के बड़े भाई से शादी कर ली। तो अब जाने दीजिए, जो हो गया वो हो गया। अब बार बार उस बात को मतलब कहने से या उसको बुरा भला कहने से कोई फ़ायदा नहीं है हमारे विचार से। अब जब विवाह हो ही चुका है तो फिर उसको अपनी जीवन जीवन मतलब जीने देना चाहिए आरती और मनु को। बाकी अब क्या कर सकते हैं, पहले तो उसने गलती की थी, इससे इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन अब विवाह हो चुका है तो उसे छोड़ दीजिए आप लोग। सबसे अनुरोध है कि उसे अपने जीवन मतलब अपनी लाइफ खुद जीने दीजिए, उसमें दखलंदाजी मत कीजिए। ठीक है दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Take care, bye bye.